आज हम देखेंगे परिमेय संख्याओं की तुलना करने के उदाहरण। राज और जिया ऋण सात बटे सोलह और ऋण तेरह बटे ऋण छह की तुलना कर रहे थे। राज के अनुसार ऋण सात बटे सोलह बड़ी परिमेय संख्या है, जबकि जिया का मानना था कि ऋण तेरह बटे ऋण छह बड़ी परिमेय संख्या यानी रैशनल नंबर है। पता कीजिए दोनों में से कौन सही है। यहाँ ऋण सात बटे सोलह और ऋण तेरह बटे ऋण छह की तुलना के आधार पर हम पता कर सकते हैं कि राज और जिया दोनों में से कौन सही है। तो आइए इनकी तुलना करें। सबसे पहले हम दोनों परिमेय संख्याओं के हरों को धनात्मक पूर्णांकों यानी पॉजिटिव इंटीजर्स में परिवर्तित करेंगे, जिससे कि हम पता कर पाएं कि परिमेय संख्या धनात्मक है या ऋणात्मक है। यहाँ ऋण सात बटे सोलह का हर पहले से धनात्मक पूर्णांक है, लेकिन ऋण तेरह बटे ऋण छह का हर एक धनात्मक पूर्णांक नहीं है। क्या आप बता सकते हैं इसे धनात्मक पूर्णांक में बदलने के लिए हमें क्या करना होगा? सोचिए सोचिए। चलिए हम बताते हैं। हमें ऋण तेरह बटे ऋण छह के अंश और हर दोनों को ऋण एक से गुणा करना होगा। ऋण तेरह को ऋण एक से गुणा करने पर हमें अंश प्राप्त होगा तेरह और ऋण छह को ऋण एक से गुणा करने पर हमें हर प्राप्त होगा छह। इस तरह से हमें ऋण तेरह बटे ऋण छह की तुल्य परिमेय संख्या यानी इक्विवेलेंट रैशनल नंबर प्राप्त होगी तेरह बटे छह। यह एक धनात्मक परिमेय संख्या यानी पॉजिटिव रैशनल नंबर है, लेकिन ऋण सात बटे सोलह एक ऋणात्मक परिमेय संख्या है। चूँकि धनात्मक परिमेय संख्या ऋणात्मक परिमेय संख्या से बड़ी होती है, इसलिए हम कह सकते हैं कि तेरह बटे छह ऋण सात बटे सोलह से बड़ी है, यानी कि ऋण तेरह बटे ऋण छह ऋण सात बटे सोलह से बड़ी है। इससे यह पता चलता है कि जिया की समझ सही है। अगला उदाहरण, निम्नलिखित संख्याओं को आरोही क्रम यानी असेंडिंग ऑर्डर और अवरोही क्रम यानी डिसेंडिंग ऑर्डर में व्यवस्थित कीजिए। यहाँ इतनी सारी संख्याओं की तुलना करना आसान बनाने के लिए हम धनात्मक परिमेय संख्याओं को इन संख्याओं के समूह से अलग करेंगे और इन्हें किसी क्रम में व्यवस्थित करेंगे। इसी प्रकार एक ऋणात्मक परिमेय संख्याओं को समूह से अलग निकालकर उसी क्रम में व्यवस्थित करेंगे और जैसा कि हमें पता है, ऋणात्मक संख्याएं शून्य से छोटी होती है और धनात्मक संख्याएं शून्य से बड़ी होती है। इस समझ के उपयोग से हम सभी संख्याओं को व्यवस्थित करेंगे। तो आइए पहले धनात्मक परिमेय संख्याओं को आरोही क्रम में व्यवस्थित करें। यहाँ धनात्मक परिमेय संख्याएं हैं एक बटे दो, तीन बटे दस और पाँच बटे दो। चलिए इन्हें संख्या रेखा पर व्यक्त करें। एक बटे दो में अंश हर से छोटी संख्या है, इसलिए एक बटे दो का स्थान शून्य से एक के बीच की दूरी को दो बराबर भागों में विभाजित कर इनमें से एक भाग लेकर दर्शाया जा सकता है।
इसी तरह तीन बटे दस का स्थान शून्य से एक के बीच की दूरी को दस बराबर भागों में विभाजित कर इनमें से तीन भाग लेकर दर्शाया जा सकता है। क्या आप बता सकते हैं पांच बटे दो का स्थान कैसे दर्शाया जाएगा? सोचिए सोचिए। बिल्कुल सही। हम देखते हैं कि पांच बटे दो का अंश हर से बड़ा है, यानी कि यह संख्या एक से बड़ी है। अगर हम पांच को दो से विभाजित करेंगे तो हमें दो पूर्ण और शेष एक बटे दो प्राप्त होगा, यानी कि हम पांच बटे दो को दो और एक बटे दो इस प्रकार लिख सकते हैं। इस रूप से हमें यह पता चलता है कि पांच बटे दो का स्थान दो और तीन के बीच है। सही स्थान ज्ञात करने के लिए हम दो और तीन के बीच की दूरी को दो बराबर भागों में विभाजित करेंगे और इनमें से एक भाग लेकर पांच बटे दो दर्शाएंगे। अब इन तीनों संख्याओं के स्थान देखकर आपको क्या पता चलता है? सोचिए सोचिए। बिल्कुल सही। यहाँ सबसे दाईं ओर पांच बटे दो है, इसलिए वह एक बटे दो और तीन बटे दस से बड़ी संख्या है, जबकि तीन बटे दस सबसे बाईं तरफ है, इसलिए वह एक बटे दो और पांच बटे दो से छोटी संख्या है। अब हम इन संख्याओं को छोटी संख्या से बड़ी संख्या तक व्यवस्थित कर आरोही क्रम प्राप्त करते हैं। इसी प्रकार क्या आप ऋणात्मक परिमेय संख्याओं की तुलना कर इन्हें आरोही क्रम में व्यवस्थित कर पाएंगे? वीडियो रोककर प्रयास कीजिए। चलिए हम बताते हैं। यहाँ हम संख्या रेखा का उपयोग किए बिना तुलना करेंगे। जैसा कि आपको ज्ञात होगा, कोई भी पूर्णांक एक परिमेय संख्या ही होती है। जैसे यहाँ ऋण दो को हम ऋण दो बटे एक इस प्रकार लिख सकते हैं। यह भी एक परिमेय संख्या ही है। वैसे तो हम इन संख्याओं की तुलना दो दो संख्याएं लेकर कर सकते हैं, लेकिन लस के उपयोग से इनकी तुलना एक साथ भी की जा सकती है। आइए इसे समझें। यहाँ ऋण छह बटे सात, ऋण पाँच बटे छह और ऋण दो बटे एक के हर क्रमशः सात, छह और एक है। इनका लस यानी एलसीएम है बयालीस। इसलिए हम तीनों परिमेय संख्याओं की तुल्य परिमेय संख्याएं ज्ञात करेंगे जिसका हर बयालीस हो। ऋण छह बटे सात के अंश और हर को छह से गुणा करने पर हमें इसकी तुल्य परिमेय संख्या प्राप्त होगी ऋण छत्तीस बटे बयालीस। कभी-कभी हम यह नहीं समझ पाते कि कौन सी संख्या से गुणा किया जाना चाहिए, इसलिए चलिए एक और विधि देखते हैं। हर बयालीस करने के लिए हम ऋण छह बटे सात को बयालीस बटे बयालीस से गुणा करेंगे। परिणाम में हम हर बयालीस रखेंगे, लेकिन अंश के बयालीस को हर के सात से भाग देंगे। बयालीस को सात से भाग देने पर परिणाम प्राप्त होगा छह। फिर हम ऋण छह और छह का गुणन कर परिणाम का अंश प्राप्त कर लेंगे ऋण छत्तीस। इस तरह से भी हमें ऋण छत्तीस बटे बयालीस यह परिणाम प्राप्त होगा। इसी तरह हमें ऋण पाँच बटे छह की तुल्य परिमेय संख्या ऋण पैंतीस बटे बयालीस प्राप्त होगी और ऋण दो बटे एक की तुल्य परिमेय संख्या ऋण चौरासी बटे बयालीस प्राप्त होगी। अब हर बराबर है, इसलिए इनके अंशों की तुलना कर हम इन्हें आरोही क्रम में व्यवस्थित कर सकते हैं। चूँकि ऋण चौरासी ऋण छत्तीस से छोटा है और ऋण छत्तीस ऋण पैंतीस से छोटा है, इसलिए हम इन्हें आरोही क्रम में इस तरह से व्यवस्थित कर सकते हैं, यानी कि ऋणात्मक परिमेय संख्याओं का आरोही क्रम इस तरह से व्यवस्थित कर सकते हैं। चूंकि ऋणात्मक परिमेय संख्याएं शून्य से छोटी होती है और शून्य धनात्मक परिमेय संख्याओं से छोटी संख्या है, इसलिए सभी संख्याओं का आरोही क्रम प्राप्त करने के लिए हम शून्य को बीच में रखते हैं, इसके बाईं ओर ऋणात्मक परिमेय संख्याओं का आरोही क्रम रखते हैं और दाईं ओर धनात्मक परिमेय संख्याओं का आरोही क्रम रखते हैं। अगर हम इस क्रम को उल्टा करें तो सभी संख्याएं बड़ी संख्या से छोटी संख्या तक व्यवस्थित हो जाएंगी, यानी कि हमें इनका अवरोही क्रम प्राप्त होगा। इससे अब आपकी परिमेय संख्याओं की तुलना करने की और इन्हें क्रम में व्यवस्थित करने की समझ अच्छे से बन गई होगी। तो आज हमने देखे परिमेय संख्याओं की तुलना करने के उदाहरण। अगले वीडियो में हम देखेंगे इनसे संबंधित मिथ्या धारणा और तुलना करने की एक आकर्षक विधि। विधि।